Hello students, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? तो क्लास आज हम लास्ट एक्सरसाइज करेंगे 14.4 जो कि स्टैटिस्टिक्स है। ठीक है, question number one, the following distribution given the daily income of 50 worker of a factory. Daily income 100 to 120, 120 to 140, 140 to 160, 160 to 180, 180 to 100. Number of worker 12, 14, 8, 6, 10. Convert the distribution above to less than type cumulative frequency distribution and draw its ogive. तो क्लास अभी तक जो हम exercise 14.1 में पढ़ कर आए वहाँ पे हमने मीन करा। मीन मीन्स मैंने आपको पहले ही बताया था कि एवरेज और मीन के हमने वहाँ पे तीन मेथड करे थे, direct method, assume mean method, step deviation method. फिर हमने क्लास सेकंड एक्सरसाइज करी, वहाँ पे हमने मीडियन पढ़ा और थर्ड एक्सरसाइज पे हमने मॉड पढ़ा। तो क्लास सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि हमने ये तीनों मेथड बहुत अच्छे से सीख लिए हैं, लेकिन यहाँ पे अब हमें उन्हें ग्राफ पे दिखाना है। ग्राफ मीन्स ogive, सही मायने में कॉमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। यहाँ पे ये भी हो सकता था ड्रॉ it cumulative frequency, क्योंकि कॉमुलेटिव फ्रीक्वेंसी और ogive तकरीबन तकरीबन सेम चीज़ है सारी की। अब हमें ये कैसे करना है ये देखते हैं। तो पहले हम टेबल प्लॉट करते हैं, उसके बाद फिर मैं आपको ग्राफ प्लॉट करके दिखाऊंगा। आपको बहुत अच्छे से समझना है, पेपर में ये क्वेश्चन अक्सर आ जाता है और फोर मार्क्स का होता है। तो सबसे पहले क्लास ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो हम स्टार्ट करते हैं। कैसे करना है, पहले हम अपनी टेबल कंप्लीट करते हैं। तो क्लास हमारे पास क्या है, पहले डेली इनकम जो कि हमारे पास इन रुपीज़ में है, वहीं हमारे पास नंबर ऑफ वर्कर हैं, ये हमारे पास एफ आई होता है। अब क्लास सबसे पहले हमारे पास क्या है, सबसे पहले हमारे पास जो दे रखा है वो दे रखा है hundred, one twenty, one twenty, one forty, one forty, one sixty, one sixty, one eighty and one eighty, two hundred. और यही हमें दे रखा है twelve, fourteen, eight, six, ten. अब सबसे पहले क्लास हमें मेन चीज़ें यहाँ पे समझना, यहाँ पे जो हमें दे रखा है वो दे रखा है लेस देन टाइप ogive. अब सबसे पहले बात होती है यार ये लेस देन टाइप ogive क्या है, लेस देन, क्योंकि एक मोर देन ogive होता है, एक लेस देन ogive होता है। सबसे पहले हम क्वेश्चन समझते हैं टेबल का मतलब क्या है। यहाँ पे हंड्रेड टू वन ट्वेंटी यानी कि उन लोगों की डेली इनकम जिनकी हंड्रेड से वन ट्वेंटी के बीच में आए, वो कितने वर्कर हैं, ट्वेल्व वर्कर हैं। मतलब हंड्रेड से मोर होना चाहिए बट वन ट्वेंटी लेस, यानी कि एक सौ बीस से कम होने चाहिए, सौ से ज़्यादा होने चाहिए और एक सौ बीस से कम होने चाहिए। इसी तरह यहाँ पे वन ट्वेंटी से more but less than one forty, उसमें कितने हमारे पास फोर्टीन वर्कर हैं। यहाँ पे वन फोर्टी मोर है but less than 160, similarly 160 more but 180 less, and 180 more than but less than 200, यानी कि 200 से कम, 180 से कम, 160 से कम, 140 से कम, 120 से कम। तो पहले हमें, क्योंकि हम लेस देन टाइप को ogive बना रहे हैं, तो पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हमारे पास आ जाएगी लेस देन टाइप ogive, यानी कि लेस देन क्या डेली इनकम, जो भी हमारी डेली इनकम है वो देख रहे हैं हम। अब डेली इनकम लेस देन हमारे पास, इसको हम दिखाएंगे किससे, एक्स से है, एक्स आई। अब हमारे पास क्या है, लेस देन, मैंने आपको बताया था 120 से कम, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे 120 लिख देंगे। इसी तरह यहाँ पर हम 140 लेस देन 160, 180 एंड 200। तो सबसे पहले क्लास हमारा जो काम है वो हमेशा हम लेस देन में इधर वाला लेंगे। अगर मोर देन होता तब हम इधर लेते 100, 120, 1, क्योंकि यहाँ पे मोर देन 100 है, more than 120, more than 140, more than 160, more than 180, लेकिन यहाँ पे लेस देन है। मैं बार बार I repeat कि लेस देन हमेशा ये वाला 120। अब आता है, यहाँ पे आती है हमारे पास क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी। तो क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में क्या है, फर्स्ट में क्या लिखते हैं हम, 12। सेकंड में मैंने क्या बताया था, 12 प्लस 14, 12 प्लस 14 कितना हो जाएगा, 26। हम ऐड कर देंगे 26। फिर नेक्स्ट में 26 में ये 8 ऐड प्लस करिए, 26 प्लस 8 कितना होगा, 34। फिर 34 में 6 प्लस करिए, कितना हो जाएगा हमारा, 40। फिर 40 में 10 प्लस करिए, ये कितना हो जाएगा, 50। ये हमारा हो जाएगा वाई। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी जो है वो हम वाई एक्सिस पे लेंगे। किस पे लेंगे हम, वाई एक्सिस पे। ये हमारे पास एक्स आ गए, ये वाई आ गए, ये पॉइंट आ गए। ये एक्स का 120 लेंगे तो वाई का 12 लेंगे। अगर एक्स का आप 140 लेंगे तो वाई का 26 लेंगे। अगर आप एक्स का 160 लेंगे तो वाई का 34 लेंगे। अगर आप एक्स एक्सिस पे 180 लेते हैं तो आप वाई एक्सिस पे 40 लेंगे। अगर आप एक्स एक्सिस पे 200 लेते हैं तो वाई एक्सिस पे आप 50 लेंगे। अब हम क्या करते हैं, ये वैल्यूज लेके हम पॉइंट प्लॉट करते हैं, यानी कि using these values we plot the points. कौन कौन से पॉइंट्स है भाई हमारे, एक तो यहाँ पर है 120, तो हमारा क्या हो गया 12। उसके बाद 140, तो हमारा नेक्स्ट पॉइंट क्या है 26।
फिर 160, तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है हमारे पास? 34। फिर 180, तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है? 40। फिर हमारे पास 200, तो नेक्स्ट पॉइंट क्या है? 50। ये हमारे पास 5 पॉइंट्स आ गए। किस पे लेंगे हम ये? ऑन द सेम एक्सिस, दोनों को सेम एक्सिस पे लेना है, यानी कि आपको एक्स एक्सिस पे भी और वाई एक्सिस पे भी, ठीक है, ऐसा सेम एक्सिस में एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस पे दोनों को सेम पॉइंट लेना है। अब हम पॉइंट प्लॉट करते हैं। अब क्लास हम यहाँ पे देखते हैं कि यहाँ पे कितना है हमारे पास, 100, 120, 140, 160, 180 एंड 200। यहाँ पे कितना है हमारे पास मैक्सिमम 50 का, 10, 20, 30, 40, 50। अब यहाँ पे क्योंकि हमें ना इक्वल गैप होना चाहिए 0, अब ये 0 से 100 है, ये 0 से 10 है, तो यहाँ पे इक्वल है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इस तरह का निशान बना देंगे, इसको बोलते हैं हम kink, K I N K, kink, यानी कि ताकि हमने जो है ये लाइन सिकुड़ दी है, श्रिंक हो गई है, ये यहाँ से ब्रेक हो गई, यानी कि हमें ये चीज़ दिखाने के लिए। अब हमें ये पॉइंट ले लेते हैं। तो सबसे पहला पॉइंट अगर आप देखें यहाँ पे तो हमारा ये वाला 120 12, तो एक्स का 120 वाई का 12, यानी कि यहाँ पर। उसके बाद फिर हमारे पास नेक्स्ट पॉइंट क्या है, 140 26, एक्स का 140 वाई का 26, 120, ठीक, 20 और 30 के थोड़ा सा ऊपर। अब नेक्स्ट कौन सा पॉइंट है हमारे पास, 160 34, 160 34, 34 हमारे पास ये आ गया। फिर 180, 180 पे हमारे पास कितना है, 40, तो 180 पे हमारा हो गया 40। फिर 200, 200 पे क्या आ गया हमारे पास, 50, ये पॉइंट ले लिया। अब हम इनको रफ स्केच से रफली डायग्राम बना देंगे, रफ हैंड से आप बना दीजिए, ये आपका बन गया। यानी कि ये हमारे पास क्या हो गया, ये हमारे पास हो गया आपका लेस देन ogive. क्या हो गया ये, लेस देन ogive, ठीक है। यहाँ पे हमारे पास क्या आया, यहाँ पे हमारे पास आया क्लास इंटरवल। यहाँ पे आपका क्या आया, कॉमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, या तो सी एफ लिख दीजिए, ये कॉमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, या आप चाहें तो नंबर ऑफ वर्कर भी लिख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे क्या था, नंबर ऑफ वर्कर, तो आप चाहें तो यहाँ पे नंबर ऑफ वर्कर्स भी लिख सकते हैं। तो ये हमारा हो गया। एक बार फिर देखते हैं हमने कि सबसे पहले सबसे पहले हमारे पास क्वेश्चन था the following distribution of the daily income 50 worker, यानी कि हमें 50 वर्कर की डेली इनकम दे रखी थी कि 100 से मोर है बट 120 से लेस है, 120 से मोर है 140 से लेस है। हमें इसका लेस देन टाइप ogive बनाना था। तो पहले हमने क्या करा, टेबल प्लॉट किया, 100, 120, 120, 140, 140, 160, 160, 180, 180, 200। इधर हमारे पास आ गया 12, 14, 8, 6, 10। सबसे पहले मेन पॉइंट है, जब भी लेस देन कहा जाए तो अगर आप यहाँ पे 100 से मोर है 120 से लेस है तो आपको इधर वाले लेने हैं, जो अपर लिमिट है वो आपको लेस देन में लेनी है, यानी कि 120, 140, 160, 180 है। इसका आप एक्स का कॉलम बिल्कुल अलग बना दिया। यहाँ पे कॉमुलेटिव फ्रीक्वेंसी 12, 12 में 14 ऐड करिए 26, 26 में 8 ऐड करिए 34, 34 में 6 ऐड करिए आप तो आपका 40, 40 में 10 ऐड करिए 50 आ गया। अब ये आपके एक्स एक्सिस हो गई, ये आपकी वाई एक्सिस हो गई, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस, ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। इनको आप एक्स एक्सिस पे प्लॉट कर दिए, इसको आप वाई एक्सिस पे प्लॉट कर दिए। ये मैंने पॉइंट लिख दिया अभी, प्लॉट द पॉइंट. इधर हमने ये चीज़ ले ली 100, 120। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपल यहाँ पे 10, 20, 30, 40, 50, यहाँ पे 100, 120, 140, सिंपल आपको पॉइंट प्लॉट करना है और रफ हैंड से आपको बना देना है। हो गया लेस देन ogive. तो ये बहुत आसान है, अगर आप एक दो बार प्रैक्टिस करेंगे आपके सब क्लियर हो जाएगा, क्योंकि ग्राफ आप ऑलरेडी नाइन्थ में प्लॉट करके आ चुके हैं, एट्थ में भी हमने ग्राफ प्लॉट कराया कई बार, और हमने टेंथ में भी linear equation in two variable में ग्राफ प्लॉट कराया है। तो मैं जहाँ तक समझता हूँ ये आपको सब लोगों को आता है, तो ये बहुत आसान है। और इंक्रीजिंग ऑर्डर में एक लास्ट पॉइंट कि इंक्रीजिंग जब भी आपका लेस देन ogive होगा तो जो आपका ग्राफ बनेगा वो इंक्रीजिंग ऑर्डर में बढ़ेगा, ठीक है, यानी कि ऊपर की तरफ चलेगा, नीचे से ऊपर की तरफ चलेगा इंक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है ना। तो आपको ये चीज़ समझनी है कि ग्राफ ऐसे होगा। अभी जब हम आगे नेक्स्ट टॉपिक में मोर देन ogive का बनाएंगे तो आपको फिर जब आप कंपैरिजन करेंगे लेस देन और मोर देन में तो आपको और ज़्यादा क्लियर होगा, ठीक है। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो इसको लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। और अगर आपके कोई भी डाउट्स हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं आपके वो डाउट्स भी क्लियर करेंगे। And thank you.